होगा वही जो आपके किस्मत में लिखा है। अब किस्मत में क्या लिखा है यह आपको नहीं मालूम। किस्मत में क्या लिखा है यह वक्त आने पर पता चलता है कि आपकी जो इच्छा है, चाहे अमीर बनने की, प्राइवेट या सरकारी नौकरी प्राप्त करने की, घर मकान दुकान जो भी हो, उसका सुख आप प्राप्त करते हैं या नहीं। यहाँ हम बात करने जा रहे हैं पैसा का, धन का, जो आप लाख प्रयास करने के बावजूद भी उसका सुख आपको प्राप्त नहीं हो पा रहा है। लेकिन वह उपाय क्या है, इसको जानने से पहले मैं अमित आपका स्वागत करता हूं। अगर आप मेरा यह वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करें। देखिए करना क्या है, आपको दो नींबू लेना है जो थोड़ा हरा हो, अर्थात नींबू पीला होता है, जब थोड़ा वह कच्चा होता है तो हल्का हरापन लिए रहता है। आप किसी भी सोमवार या शुक्रवार दोनों में से कोई एक दिन जो आपको उचित लगे लेकर शिव जी के मंदिर किसी भी समय जाएं, लेकिन नहाकर और जो वस्त्र पहने वह सफ़ेद वस्त्र पहने। अगर सफ़ेद वस्त्र नहीं है तो सिर पर सफ़ेद रुमाल, या अगर महिला है तो वह भी सफ़ेद रुमाल सिर पर रखकर रखकर यह प्रक्रिया सिर्फ एक बार करें। शिव जी के शिवलिंग के नीचे दो नींबू काट दें और धन से संबंधित जो भी समस्या वह भोलेनाथ से कह दे और तीन बार माँ लक्ष्मी बोल दे। अब होगा क्या इसमें, क्या कि जो ग्रह आपके धन आने के मार्ग में रोड़ा अटका रहे हैं, विघ्न बाधा अटका रहे हैं, वह शंकर जी की कृपा से वही ग्रह धन को खींचकर आपके पास पहुंचा देंगे। हाँ, धन के क्षेत्र में अब तक आप जो भी प्रयास करते रहे हो वो पूरे ईमानदारी से करते रहें, विश्वास के साथ करते रहें। यह उपाय आपके प्रयास में पूरा सहयोग करेगा और आपको सफलता मिलेगी। शर्त, इसमें सफलता उन्हीं को मिलेगी जिसके भाग्य में धन आना लिखा होगा। जिसके भाग्य में धन नहीं है वह दुनिया की कोई भी उपाय कर ले, धन का सुख नहीं मिलेगा, क्योंकि पूर्व जन्म में आपने दान पुण्य का कार्य नहीं किया, कंजूसी की, यही कारण है। इतने देर तक आपने हमारे इस वीडियो को देखा, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।